नमस्कार मित्रों जै मातादी मित्रों आप शवी का हार्थिक स्वागत है मित्रों देनिक राश्री फल की बात करनी जा रही है 28 जुलाई बोद्वार के दिन देनिक राश्री फल के बारे में ग्रह गोचर की इस्तिती के अनुशार कौन शे बड़ी परिवर्तन आज आपकी देनिक जीवन में देखने को मिल शक्ती हैं यहां जानकारी चंद राश्री पर आधारित आपको देनी जा रहे हैं मित्रों आज का दिन किस तरहश्र प्लान करें ताकि दिन खाश बने जानने के लिए वीडियो के आंत तक जरूर बने रहें चलियो शुरुआत करती हैं पंचांग से पंचांग की बात करें तो 28 जुलाई बोद्वार का दिन रहेगा और श्रावन मा के करिषण पंच के पंच में तिथी रात्री 2 बश कर 48 मिनद तक इसके अपरांद कर्श्न पंच क की सस्टी तिथी आरंभ हो जाएगी पोरु भादर पदा नक्स्यत्र रहेगा सुभा 10 बजकर 45 मिनट तक इसके उपरांत उत्तर भादर पदा नक्स्यत्र आरंब हो जाएगी अती गंडी योग रहेगा रातरी 8 बसकर 18 मिनट तक इसके उपरांत सुकर्मा योग आरंब हो जाएगी सोरी रासी रहेगी करक राशी पर और चंद्र इस दिन में राशी से गोशर करने वाले हैं और आज के दिन अभिजित मुर्द का शमय नहीं है राहुकाल की बात करें तो दो पहर 12 बच कर 33 मिनट से 2 बच कर 11 मिनट तक रहेगा यह शमय निवेश करने से आपको बचना जाहिए क्योंकि यह शमय और सुब माना जाता है चलिए जानते हैं क्या कहते हैं आपकी शितारी ब्रिशव राशी वाले जातर तक आज आप खुद को स्वस्त महसूस करेंगे और आपका काम शमय पर पोरा हो जाएगा साथ ही आपको अपनी महनत का फल जरूर मिलेगा आज का दिन आपके लिए सुख़द रहेगा ब्रिशव राशी वाले जातर तक किसी नए संपर्क से आपको लाब होगा और कुछ लोगों को आपकी उदारता पसंद आएगे आज के दिन आफिस में शहकर्मी आपकी मदद के लिए तयार रहेंगे और इस राशी के छातरों के लिए जल्द ही बड़ी सफलता मिलेगी और आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा किसी खाश विशय पर मित्रों से बात करेंगे बिरिशवरासी वारजाय तक आज आप अधिकतर समय अपने लिए वैतित करेंगे और आज सकरात्मग वैभार दुसरों पर भी अच्छा प्रभाग छोड़ेगा इस समय की गई योजनाएं घर और परिवार दोनों के लिए उत्तम सीध होगा भाईयों के किसी बात को लेकर आज विवाद होगा लेकिन वरिष्ट की लोगों की मध्यस्ता से मध्यस्ता से समस्या का भी जल्द ही समाधान हो जाएगा और किसी विश्यस कारे में व्यवधान से आत्म विश्वास की हानी हो शकती है व्यवारियों के लिए कारिच्छित में सुधार से संबंधित निर्माण की चर्चा हो शकती है जिससे आर्थिक परिशाने भी आज शकती है युवा अपने करियर को लेकर जागरूग रहेंग तो पती-पत्नी के बिज किसी बात को लेकर बिवात हो शकता है, उनसे आपको दूर रहना है, और बेवज़ा की बाती महतों ना दें, और रिष्टे में मधूरता लाएं, स्वास्थे की बात करें तो भोक नो लगना, और अपज की सिकायत रहेगे, आयरुवेदिक दवाईय मित्रू अगर आप भगवान श्री गनेश जी का सच्चे भागत हैं, और उनका शीधा आशिरवात प्राप करना जाते हैं, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, साथ ही सच्चे मन्स से कमेंट बॉक्स में जय गनेश अवस लिखतें, धन्यवाद, दीन आपका सुब रहे झाल